अच्छी बात यह है कि एक्जाम की डेट्स आ गई है आपका CHSL टीर 2 की जो एक्जाम की डेट्स है वो 9 जैन्वरी है यहीं कि 9 जैन्वरी को CHSL टीर 2 का पेपर होगा यहीं कि आपका डिस्क्रिप्टिव का पेपर होगा इसके अलाबा CGL का जो टीर 2 है CGL 2020 का जो टीर 2 है वो मतलब शरम इनको आनी चाहिए वैसे तो कि भाई 2020 का पेपर है और 28 जनवरी 29 जनवरी 2022 में लेंगे फिर भी एक अच्छी बात इसमें यह है कि सिर्फ दो दिन पेपर है तो इसमें क्या होगा पेपर 1 और पेपर 2 यानी कि मैट्स और इंग्लिश का जो पेपर है वो आपका 28 जनवरी को हो जाएगा और डबल यो यानी कि डबल यो पेपर 3 पेपर 4 और जो आपका जेसो वाला पेपर 3 है यह आपका 29 तारीक हो जाएगा तो यह अच्छी चीज है कि एक ही दिन पेपर होगा तो इस बार जैसे पिछली बार हुआ था नर्मलाइजेशन की विजए से कई बार माइनस पान सो माइनस देड़ सो नंबर बच्चों के आए उसकी संभारना खतम हो जाएगी तो यह काफी अच्छी चीज है कि जो अभी कहा जा रहा था ना कि सारा खेल ही लग बेस्ट हो गया है सब कुछ लग के अधार पर हो रहा ह है कि लग है तो नंबर आएंगे लग है तो नंबर नहीं आएंगे क्योंकि आपका शिफ्ट है तो नॉमलेजेशन का फायदा है तो वो चीज नहीं होगी यह एक अच्छी बात इसमें देखी गई दूसरी बात इन्होंने एक और अच्छी चीज दे दी कि इन्होंने CGL 2020 का टीर 3 का भी descriptive का date दे दिया 6 February 2022 को टीर 3 का date होगा इसके अलावा selection post इसका अभी notification आया था यह भी computer based test होगा यह 2 February से लेकर 10 February तक इसका paper चलेगा तो यह अच्छी बात है CGL Tier 2 और CHSL Tier 2 की date है CHSL की non January और CGL Tier 2 की date 28 और 29 तो 28 को paper 1, paper 2, 29 को paper 3, paper 4 तो यह अच्छी बात होगे इसके लावा MTS के लिए later इन्होंने एक notice निकाला है कि आप को questions को questions को reveal नहीं करिए जो भी आप exam center पर questions कर रहे हैं उनको किसी भी viewer किसी को भी मत बताईए उनको बिल्कुल ही आप से छुपा कर रखे मत बताईए किसी को जब तक exam चल रहा है और exam conductor कोई भी obstruction create करने की कोशिश मत कीजिए तो यह तो अच्छी बात है कि CGL T2 की date आ गई बट इसमें खराब बात यह है कि CGL 2021 की dates इन्होंने नहीं दी है तो CGL 2021 कब होगा उसकी notification कब आएगी इसके लिए भी इन्हें calendar निकालना चाहिए और so that हम आगे की तहरी कर सकेंगी CGL 2021 में आप exam लेंगे या CT क्योंकि CET अभी उसकी कोई dates final नहीं है तो और CET होगा भी तो कोई 2022 में होगा तो उसके लिए 22 वाले सीजियल में होगा तो most probably exam में conduct कराएंगे और खो सकता है notification October, November, November, December तक आ सकती है कि कहिए मैंने एक probability बताई है तो CGL 2021 की dates इन्होंने नहीं दी है बांकी अच्छी खबर है कि CGLP dates दे दी है आपके लिए पूरा समय है दो तीन चार महिने का समय है आप अच्छे से आपके पास October है November है December है January है पूरा पूरा चार महिने का समय आपके पास है अच्छे से त्यारी करिए और exam के लिए prepare हुए तो मिलते हैं अबले वीडियो में तब तक के लिए good bye take care and have a very good day thank you so much